Hindi सिनेमा की एवरग्रीन फिल्मों की जब भी बात की जाएगी तो rajesh khanna की फ़िल्म हाथी मेरे साथी को ज़रूर याद किया जाएगा। वैसे तो हाथी मेरे साथी ये फिल्म बड़े पर्दे पे आज से बावन साल पहले रिलीज हुआ था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फिल्म के बावन साल पूरे होने पर भी ये फिल्म आज भी लोग देखते हैं तो देखते ही रह जाते हैं। आज इस वीडियो में फिल्म हाथी मेरे साथी जो आज लमसम बावन साल हो गया और आज इसी फिल्म के बारे में कई सारे अनसुनी बातें जानेंगे। एक मई 1971 के दिन फिल्म हाथी मेरे साथी रिलीज हुआ था। इसमें हिंदी सिनेमा के पहला सुपरस्टार rajesh khanna की करियर की ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से फिल्म हाथी मेरे साथी एक था। इस फिल्म को दो रास्ते, आराधना, कटी पतंग और बंधन के साथ याद किया जाता है। हाथी मेरे साथी तमिल फिल्म देविया छैला का हिंदी रीमेक है। वैसे कई सारे ऐसे तमिल फिल्म है जो तमिल फिल्म के तमिल तो हम सब जानते हैं कि अलग भाषा हो जाता है और वही उसी फिल्म के रीमेक करके हिंदी में बनाई जाती है। और कई सारे ऐसे हिंदी फिल्म भी है जिनका रीमेक तमिल में भी बना है। फिल्म को सालिम जावेद, जो सलमान के पिता है, सालिम जावेद ने लिखा था, लेकिन फिल्म की कहानी का आइडिया rajesh khanna ही ने दिया था। इस फिल्म को जब हिंदी में लिखा गया तब बहुत सारी चीज़ों को सुधारा। खैर, फिल्म हाथी मेरे साथी ने अपनी डायमंड जुबली मनाई थी। फिल्म के साथ बच्चों को rajesh khanna बेहद पसंद आए थे और किशोर कुमार साहब की आवाज़ में चल चल मेरे हाथी ओ मेरे साथी गाना बच्चों का फेवरेट गाना बन गया था। उस दौर में जिस तरह से बच्चे आज कार्टून देखना पसंद करते हैं, ठीक उसी तरह से उस दौर में बच्चे किशोर कुमार साहब की आवाज़ में फिल्म हाथी मेरे साथी में गाया हुआ गीत चल चल मेरे हाथी ओ मेरे साथी गाना बच्चों के ये गाना जुबान पे रहता था। हाथी मेरे साथी फिल्म के प्रोड्यूसर के करियर की यह सबसे बड़ी और पहली हिंदी हिट फिल्म मानी जाती है। हाथी मेरे साथी के बाद उन्होंने जानवर और इंसान के रिश्ते पर फिल्म बनाई थी, जिसमें शशि कपूर और राखी ने भी काम किया था। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कुछ ज़्यादा कमाई नहीं कर पाया। खैर, शर्मिला टैगोर बताया जाता है फ़िल्म हाथी मेरे साथी फ़िल्म की लीड एक्ट्रेस के लिए शर्मिला टैगोर को पसंद किया गया था। हालाँकि वह यह फ़िल्म नहीं कर पाई। शर्मिला टैगोर के बाद तनुजा को इस फ़िल्म में कास्ट किया गया। तनुजा के किरदार का नाम तनु रखा गया था और काका और तनु को हाथी मेरे साथी के बाद मेरे जीवन साथी फ़िल्म में साथ दिखा गया, लेकिन ये फ़िल्म फ्लॉप साबित हुआ। खैर, फ़िल्म हाथी मेरे साथी का कहानी यहीं पे ख़त्म नहीं होता है। साल 1971 में फ़िल्म हाथी मेरे साथी rajesh khanna की सबसे सफल फिल्मों में से एक माना जाता है। इस फिल्म ने काका को घर घर तक पहुंचा दिया था, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि rajesh khanna ने ये फिल्म बैमन से साइन की थी और बाद में भी जब इसके स्क्रिप्ट पढ़ी तो अपना माथा पीट लिया था। दरअसल निर्माता एम एम चिनपा तमिल में बने चुके हाथी मेरे साथी का हिंदी रीमेक बनाना चाहते थे और उनकी दिली ख्वाहिश थी कि rajesh khanna इस फिल्म में काम करे। वो मुंबई आए थे और rajesh khanna से मिलने का प्रयास कर रहे थे। एक दिन इस प्रयास में सफल भी हो गए। चिनपा ने rajesh khanna के साथ स्टोरी आइडिया साझा किया। उन दिनों काका मुंबई में समुद्र किनारे एक सी फेसिंग घर खरीदने की चाहत रखते थे और इसके लिए भारी भरकम रकम की उन्हें ज़रूरत थी। चिनपा ने उन्हें शाइनिंग अमाउंट के तौर पर पाँच लाख रुपए ऑफर किया, लेकिन काका ने गलती से बताया जाता है हामी भर दी। कहा गया कि तब काका ने इस फिल्म के लिए कुल नौ लाख रुपए लिए थे, जो उस वक्त उनकी फीस से तो ज़्यादा था ही। दूसरे कलाकार इतनी भारी भरकम रकम के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। खैर, बताया जाता है काका ने, जिसे हम rajesh khanna कहते हैं, उनका कई सारे नाम है। उनका चलती था तो कहा जाता था ऊपर आसमान और नीचे काका, वो ऊपर आका नीचे काका, कई सारे डायलॉग फेमस थे। बताया जाता है जब काका स्क्रिप्ट पढ़े फ़िल्म हाथी मेरे साथी का तो उन्होंने माथा पीटने लगा था। जी हाँ, बताया जाता है शाइनिंग अमाउंट लेने के बाद rajesh khanna ने फिल्म की स्क्रिप्ट पढ़ी तो माथा पीट लिया। उन्हें लगा कि ये फिल्म तो बुरी तरह पीट जाएगी और उनकी इमेज। खैर, rajesh khanna साहब तो पैसे ले चुके थे, ऐसे में पीछे हटना भी ठीक नहीं था। उनकी मजबूरी भी मजबूरी भी था। तब लेखक सालिम खान ने और जावेद अख्तर काका के करीबी हुआ करते थे। काका ने उनसे अपनी परेशानी बताई। बताया जाता है rajesh khanna उस समय माथा तो पीटे लिया और टेंशन में रहने लगे कि भैया कहीं ये फिल्म फ्लॉप हुआ तो जो मेरा सुपरस्टार का तगमा मिला है उस तगमा को कहीं आँच न लग जाए। बताया जाता है कुछ तो लोग कहेंगे, काका का कहना था, लेकिन यासिर उस्मान ने इस घटना का जिक्र करते हुए लिखा है कि सालिम और जावेद ने चार हाथियों को छोड़ फिल्म की पूरी स्क्रिप्ट बदल दी। पूरी फिल्म काका की इमेज के इर्द गिर्द गढ़ी गई। बताया जाता है rajesh khanna अपनी इमेज को लेकर बेहद सतर्क थे। उन्हें पसंद नहीं था कि कोई उनकी बुराई करे या उनके सामने दूसरे कलाकारों की तारीफ़ करे। ऐसा ही एक मौका तब जब आया जब उनके करीबी सलीम खान ने एक फिल्म मैगजीन को दिए एक इंटरव्यू में संजीव कुमार की तारीफ़ कर दी थी। बताया जाता है बीबीसी हिंदी के रिपोर्ट के मुताबिक काका इस घटना से इतने खौफ हो गए थे कि उन्होंने सलीम खान को बुलाकर इस पर सवाल जवाब कर लिया था। बाद में काका छः महीने तक उनसे बात भी नहीं किए थे। यानी सलमान खान के पिता से, सलमान खान के पिता से काका, जिन्हें हम rajesh khanna कहते हैं, छः महीने तक बात भी नहीं किया था। खैर, फिल्म हाथी मेरे साथी एक ऐसा फिल्म बना जो सदियों तक याद किया जाएगा और आज भी उन्हें याद किया जाता है। खैर, इस फिल्म में और इस फिल्म के एक गाने के लेकर बहुत दिलचस्प किस्सा जुड़ा हुआ है। बताया जाता है किशोर कुमार साहब ने इसमें जो गाने गाए थे वो गाना, उनका गाना इतना हिट हुआ, इतना फेमस हुआ कि जिनकी तारीफ़ करते लोग आज भी नहीं थकते हैं। बताया जाता है फिल्म हाथी मेरे साथी 1971 में rajesh khanna साहब का एक पहला पहला आयु के लिए उनकी किस्मत का टर्निंग पॉइंट फिल्म बना दिया था। और इस फिल्म में तनुजा की फिल्म हाथी मेरे साथी के गाने नफरत की दुनिया छोड़कर, या यूँ कह लीजिए नफरत की दुनिया को छोड़कर से जुड़ा है। दरअसल इस फिल्म में एक गाने नफरत की दुनिया को छोड़कर बाकी सभी गाने लेजेंडरी सिंगर किशोर कुमार साहब ने गाए थे। इस गाने से एक बहुत ही दिलचस्प किस्सा जुड़ा हुआ है। किशोर कुमार साहब ने इस गाने को गाने की कई कोशिश की, लेकिन वो गाने को सही से नहीं गा पा रहे थे। उन्होंने कहा कि वो अपनी पूरी कोशिश कर चुके और इससे ज़्यादा अच्छा नहीं गा पाएंगे। दरअसल किशोर कुमार फिल्म के सारे गाने गा चुके थे। किशोर कुमार साहब ने नफ़रत की दुनिया को छोड़कर प्यार की दुनिया में गाना भी गाया। हालांकि फिल्म के म्यूजिक कंपोजर।
लक्ष्मीकांत प्यारेलाल को किशोर कुमार साहब की आवाज़ में वो बात नज़र नहीं आई। ऐसा कई बार हुआ तो इसके बाद प्यारेलाल ने कहा कि क्यों न इस गाने को छोड़ दिया जाए। खैर, उनकी इस बात से rajesh khanna, लक्ष्मीकांत और गाने के बोल लिखने वाले आनंद बख्शी साहब ने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि ये गाना बहुत ही अच्छा बनेगा और फिल्म की आत्मा है। इसके बाद खुद किशोर कुमार साहब ने कहा कि आप ये गाना मोहम्मद रफ़ी साहब से गवाए, वही है जो इस गाने के साथ पूरा अन्याय कर सकते हैं। किशोर कुमार साहब भी मोहम्मद रफ़ी साहब को अपना आइडियल मानते हैं। खैर, जिस तरह से हम वीडियो बनाते हैं तो एक बार गड़बड़ाए, दो बार गड़बड़ाए तो लोग रिपीट करते हैं और जिसको बोलने का आइडिया हो जाता है वो एक ही बार में बोल लेता है। तो शुरुआती दौर में सबको दिक्कत होता है और जो जानकारी जो पा लेता है वो कहीं से कहीं लपेट लेता है। खैर, किशोर कुमार साहब के कहने पर बताया जाता है उन्होंने भी अपना आइडियल माना और उन्होंने ही राय दिया कि इस गाने को मोहम्मद रफ़ी से गवाइए और उनसे संपर्क कीजिए। फिर रफ़ी साहब इसके लिए बताया जाता है इस गाने इसके लिए तैयार भी हो गया। मोहम्मद रफ़ी साहब ने इस गाने को इतने दर्द और शिद्दत के साथ गाया कि जब भी ये गाना फिल्म या फिर वो कहीं और बाजता है तो लोगों की आंखों से आंसू निकल आते हैं। यह था इस गाने से जुड़ा अनसुना और दिलचस्प किस्सा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट के माध्यम से बताइएगा और इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करना चाहेंगे। और वैसे किशोर कुमार साहब भी अपने रियल लाइफ में कई कई पत्नियां कई बार शादी किया और rajesh khanna साहब जो प्यार तो किया डिम्पल कपाड़िया से, लेकिन उन्हें वो खुशी नहीं मिला जो उन्हें मिलना चाहिए था। खैर, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बताइएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और नीचे लाल बटन दबाकर इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब।